घी में भूनकर खाएँ ये एक सफ़ेद चीज़, नसों से बैड कोलेस्ट्रॉल का हो जाएगा सफाया। घी के साथ लहसुन खाने के फायदे, घी में अगर लहसुन को पकाकर खाया जाए तो ये सर्दियों के मौसम में आपको कई बीमारियों से बचा सकता है। रॉ गार्लिक विद घी, लहसुन का इस्तेमाल भारतीय घरों में अलग अलग तरीकों से होता है। लहसुन जहां सब्जियों में तड़के में इस्तेमाल होता है, वहीं चटनी और अचार बनाते समय भी लहसुन की कलियां उसमें मिलाई जाती हैं। इसी तरह कच्चा लहसुन खाने से भी स्वास्थ्य को कई तरह के लाभ benefits of eating raw garlic हो सकते हैं। हॉट पेशेंट से लेकर कमजोर डाइजेशन वाले लोगों को कच्चे लहसुन का सेवन अलग अलग तरीकों से और अलग अलग समय करने की सलाह दी जाती है। ऐसा ही एक तरीका है कच्चे लहसुन को घी में भूनकर खाने का। घी के साथ लहसुन खाने से क्या होता है? Reasons eating garlic with ghee is good for health. देसी घी में लहसुन को फ्राई करें या उन्हें थोड़े से घी के साथ रोस्ट करके खाएं। इससे लहसुन का स्वाद और गुण कई गुना बढ़ जाते हैं। जैसा कि लहसुन अपने एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज की वजह से कई बीमारियों में दवा की तरह असर करता है। वहीं लहसुन के सेवन से आपको vitamin C, manganese, vitamin B छह, कैल्शियम, सेलेनियम, आयरन, फाइबर और फास्फोरस जैसे तत्व भी प्राप्त होते हैं। घी में पकाने के बाद लहसुन की तासीर लहसुन की तासीर बदल जाती है। वहीं लहसुन का स्वाद भी बदल जाता है। आइए जानते हैं कि घी में पका हुआ लहसुन घी के साथ लहसुन खाने के फायदे किन लोगों के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है और इसका सेवन किस समय करना चाहिए। घी में पका लहसुन खाने से क्या फायदे होते हैं? Benefits of eating garlic roasted in ghee. Bad cholesterol होता है कम। Garlic with ghee control bad cholesterols. नसों में जमा चिपचिपा पदार्थ जिसे कोलेस्ट्रॉल के नाम से भी जाना जाता है, आपकी हॉट हेल्थ के लिए बहुत नुकसानदायक हो सकता है। लहसुन बैड कोलेस्ट्रॉल को शरीर से बाहर धकेलने का काम करता है और नसों की सफाई करता है। इससे आपका हॉट हेल्दी बनता है। कम होता है स्ट्रोक का risk, minimises the risk of stroke. कच्चे लहसुन को अगर आप घी में भूनकर खाते हैं तो ये स्ट्रोक का रिस्क कम कर सकता है। साथ ही घी में भुना हुआ लहसुन खाने से आपका ब्लड प्रेशर लेवल भी कम रख सकता है। बढ़ती है इम्यूनिटी, बूस्ट्स इम्यून पावर। सर्दियों में आसानी से बीमार पड़ने का रिस्क बढ़ जाता है। ऐसे में अपने शरीर की रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाने के लिए आप घी में पका हुआ लहसुन खा सकते हैं। Body detoxification, ghee roasted garlic helps in body detoxification. लहसुन में पाए जाने वाले एक्टिव कंपाउंड्स जैसे एलिसिन और सेपोनिन शरीर में सूजन कम करते हैं और ये शरीर में जमा टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का भी काम करते हैं।
शरीर को अंदर से साफ करके ये शरीर को स्वस्थ और स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। ऐसे करें सेवन। लहसुन की कुछ कलियां लें और उनका छिलका हटा दें। अब छिले हुए लहसुन एक कटोरी में पानी के साथ भिगो कर रख दें। कुछ घंटों तक या रात भर इन्हें पानी में रहने दें, फिर इन्हें पानी से निकालकर छान लें। अब थोड़े से देसी घी के साथ इन लहसुनों को तवे पर पका लें। आप इन लहसुनों का सेवन सुबह नाश्ते के साथ या रात में डिनर के साथ कर सकते हैं।